करी पत्ता में तोड के लेकर आई थी इसको बीज गे माले इसके की ज़िए फल्ग ड़ेल काया भूझ के लेकर पेंब उसको ले जाकर फार माऊस पे ढाल … हमने इस तरह से और इसमें डाल देगे, इसको करेंगे स्टोर, देखते हैं कैसे करेंगे स्टोर हम, महने वर तक तो ऐसी रखी रहेगी फ्रेज में, ये दिबभा है मेरे पास, इसमें हम ऐसे इस तरह से भर देंगे दबा दबा के, इसको हमने दोया नहीं, गीला नहीं किया, जब आप सारा मिल गया था मीठा नहीं जल्ली तो वहां बहुत खड़ा हुआ था गूमने गए तो हमने सोचा वहां से तोड़ लेते बीज भी काफी लगे हुए थे उसमें ये इस तरह से भर लिया में ठूश के अब इस पे हम डिबा लगा दे और इसको हम रख देंगे फ्रेज के अं महिने तक इसको ऐसा ही रखा रहेगा जब आपको चाहिए हो तो ड़कर ने खोल के अच्छे से थोड़ा सा निकाल लो जितना चाहिए आपको फिर फ्रेज में बंद करके रख दो एर टाय डिब बहाए ये देखिए हमने फ्रेज में रख दिया साइड में ये रखा रहे है इस पर काफी बीज लगे हुए ये काले काले ये देखिए है इसको जमा देने अब इसको सुखाएंगे पहले तिर इसको डालनेंगे पिलाट में उदर फार माउस पर जगह है उसमें जमाने के लिए हैं ये देखिए